लड़का बहुत देर से बस में बैठी एक खूबसूरत लड़की को देख रहा था। लड़की बोली, घूर क्यों रहे हो? लड़का बोला, तुम बहुत सुंदर हो, हम कुछ बात शुरू करें? लड़की बोली, पूछो। लड़का बोला, तुम्हारे कितने भाई बहन हैं? लड़की बोली, तुम्हें मिलाकर तीन भाई। कहानी खत्म। पत्नी बोली, सुनिए जी, आप आज ही के दिन मुझे देखने आए थे ना? पति बोले, याद नहीं है। पत्नी बोली, आपको याद है मैंने उस दिन कौन से कलर की साड़ी पहनी थी? पति बोले, नहीं। पत्नी बोली, अच्छा, आपको मुझसे जरा भी प्यार नहीं है? पति बोले, अरे यार, जब कोई आदमी ट्रेन की पटरी पर मरने जाता है तो ये थोड़े ही देखता है कि गाड़ी कौन से कलर की आएगी। ग्राहक बोला, तुम्हारे पकौड़े खाकर करंट जैसा क्यों लग रहा है? पकौड़े वाला बोला, सर, मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की थी इसलिए। एक लड़की अपने बॉयफ्रेंड के साथ मॉल में गई। बॉयफ्रेंड बोला, उस लड़की की पेंटिंग देखो जिसने अपने जिस्म को पत्तों से ढका हुआ है। गर्लफ्रेंड बोली, wow so cute. Boyfriend painting काफ़ी देर तक गौर से देखता रहा। गर्लफ्रेंड गुस्से में बॉयफ्रेंड का कान पकड़कर बोली, अब आगे चलोगे या यहीं बैठकर आंधी आने का इंतज़ार करोगे? एक दिन पप्पू स्कूल के लिए निकला। रास्ते में रस वाले को देखकर बोला, अंकल जल्दी से जूस पिला दो, लड़ाई होने वाली है। उसने उसे जूस पिला दिया। फिर से उसने वही कहा, अंकल जूस पिला दो, लड़ाई होने वाली है। ऐसे करते करते वह पाँच छः गिलास पी गया। जूस वाला बोला, अरे लड़ाई कब होगी? पप्पू बोला, जब आप पैसे मांगोगे।